पहले मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच ही मुकाबला हुआ करता था, दूसरे दल मैदान में ही नहीं होते थे। लेकिन आगामी विधानसभा चुनाव में सामने आने वाली तस्वीर हर बार से बेहद अलग होने वाली है, क्योंकि इस बार टक्कर कांग्रेस और बीजेपी के बीच ही नहीं होगी, बल्कि कई अन्य राजनीतिक दल भी मध्य प्रदेश के चुनावी घमासान में शामिल होंगे। नमस्कार, मैं हूं शैला और आप देख रहे हैं Equality News. हमारे चैनल को लाइक और शेयर, साथ ही सब्सक्राइब जरूर करें और ये वीडियो अंत तक जरूर देखें। बीते दिनों एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने प्रदेश की अधिकतर सीटों पर विधानसभा चुनाव लड़ने की बात कही थी। इसके बाद आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल ने भी प्रदेश की सभी विधानसभा सीटों पर उम्मीदवार उतारने का ऐलान किया था। इसी के बाद अब मंगलवार को मध्य प्रदेश के मंदसौर पहुंचे भीम आर्मी के संस्थापक chandrashekhar azad ने सुवासरा से मंदसौर तक करीब 60 किलोमीटर का रोड शो किया। इसके बाद जनसभा को संबोधित करते हुए ऐलान किया कि उनकी पार्टी प्रदेश की सभी सीटों पर चुनाव लड़ेगी। सभा के दौरान उन्होंने बीते दिनों हुई कुछ घटनाओं को लेकर राज्य और केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। चंद्रशेखर ने अपने संबोधन में कहा कि शिवराज की सरकार कानून व्यवस्था और बेरोजगारी से निपटने में विफल है। आगामी चुनाव में उन्होंने बेरोजगारी, कानून व्यवस्था, महंगाई और विकास को ही खास मुद्दा बनाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी आड़े हाथों लेते हुए उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश में चीते लाने वाले प्रधानमंत्री काले धन और बेरोजगारी के अलावा महंगाई पर क्यों चुप है।
लोकतंत्र में मैंने बीजेपी को दो सीटों पे भी देखा। ये लोकतंत्र है, जनता तय करती है, कोई किसी का गढ़ नहीं होता। मैंने एक गढ़ अभी जो है वो पंचायत चुनाव में, नगर पालिका चुनाव में एक गढ़ राजा जी का ढहते हुए देखा। मैं जानता हूं गढ़ तो जनता ही बनाती है, आज जनता ही पीड़ित है, महंगाई बढ़ रही है, खाने के दामों पे जीएसटी लग गई है, दूध दही घी, जिनको प्रधानमंत्री चीते लाते हैं, काले धन पे नहीं बोलेंगे, बेरोजगारी पे नहीं बोलेंगे। और पेट्रोल कच्चे तेल के दाम कम हुए लेकिन पेट्रोल के दाम कम नहीं हुए, प्रधानमंत्री इस पे नहीं जवाब देंगे। लोगों के, गरीबों का पैसा हड़पने का, का काम करने वाली सरकार को तमाम वर्गों के लोग जवाब देना चाहते हैं। जब आजाद समाज पार्टी विकल्प होगी तो वो आजाद समाज पार्टी को ताकत देंगे।
बता दें कि साल 2023 में होने वाले विधानसभा चुनाव में bhim army मध्यप्रदेश की सभी विधानसभा सीटों पर अपने उम्मीदवारों को उतारेगी। साथ ही कमजोरों की आवाज को बल देने के लिए वो मध्य प्रदेश में जल्द ही साइकिल यात्रा भी करेगी, जो लगातार दलितों और अल्पसंख्यकों पर किए जा रहे अत्याचारों के खिलाफ जागरूकता का काम करेगी। अभी के लिए बस इतना ही। खबरों की अधिक जानकारी के लिए आप बने रहिए Equality News के साथ। साथ ही अन्य खबरों के लिए आज ही Equality News के फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।